हेलो दोस्तों मैं हन्सराइच कुमावत एक्सपर्ट नर्सिंग क्लास्टेज में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं आपके लिए बिहार सीचो का जो एक्जाम हुआ 27 फरुवरी 2021 को उसका क्यूशन पेपर लेके आगया हूँ इस वीडियो के अंदर अपन सोल करेंगे इंपोर्टेंट क्यूशन से हैं जो कि आपको आने वाले जो भी एक्जाम है चाहिए वो फिर MPCH हो या फिर राजस्तान चाहिए या फिर कोई भी CH का एक्जाम हो उसके अंदर रिपीट होने की काफी समभावनाए है इसलिए आपको क करना दोस्तों पूरा वीडियो देखना है पूरी पूरा नोलेज यहां से आपको लेना है और आपको मैं इस वीडियो के अंदर यह भी बताऊंगे दोस्तों कि हमने जो आपको तयारी करवाई थी उसमें से कौन-कौन से कुशन यहां पर एक्जाम के अंदर आये हैं और आ जोड ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया वह निचे रेट कदर में सब्सक्राइब को बटन है अभी चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन याणि गंटी के निशान को ओल पर जुरूर प्रेस करें ताकि जब मैं इसका सेकंड पार्ट लेकिया हूं तो इ लुबल 738 इस नमबर पर आपको अपनी कुष्टन सेंड करने हैं आपको बताना है कि बिया ची जो कि फर्स सिप्ट का अपने एक्जाम दिया था कि सेकंड से कर दिया था इस नमबर पर मुझे कुष्टन बेज दें थाकि सबी के लिए पूरा जो 120 कुष्टन जो आये थे वह कि सेंड कर देना है तो चलि दोस्तों स्टार्ट कर दें अपना तो कुष्टन फर्स पुचा गया था आपका हो सकता है वेस्टो मिnoiu पूचा गया हो आपको पता हो ना में इसके कोन कुन से होते हैं तो दोस्तो एक तोफ मेक्जERS को एक होताई तो फोल फॉंब्स की पूचह के इसके अंदर भी बताया था और जो अपने गेज़ पेपर सोल करवाया थे एक्जाम से पहले उनके अंदर भी मैंने आपको बताया था कि डोट के फुल फॉर्म क्या होती हो शीदा शीदा क्यूशन से आप पूछ लिया गया है इसके साथ दोस्तों क्यूशन पूछा गया था कि बताब को शीदा चैसा अपको देता है उसमें से आपको करक्थ करते आना था अपयर रहना था जिघना करना था दोस्तों पुरुकिंट फाइप एक्मल कितना करना था दोस्तों जीरो फाइपड एमद क्यूशन की डोश देते हैं कौन से डेते दोस्तों आयेइडोटches द जो infection होता है ये वर्टीबर एनिमल से मेन को ट्रांस्मिट होता है तो उसको क्या करते है या फिर मेन से वर्टीबर एनिमल को ट्रांस्मिट होता है तो मैंने आपको एक ट्रिक बताई दोस्तों कि जिसके अंदर infection ट्रांस्मिट हो रहा है उसका नाम पहले आएगा जिसके अंदर इंफेक्शन ट्रांस्मिट हो रहा है उसका नाम क्या आगा दोस्तों पहले आएगा तो यहां भी क्या होगा है टू में में को ट्रांस्मिट हो रहा है और मैंने आपको एक सो ट्रिक बताई थी कि में को अपने लगा हुआ होगा उसको ट्रांस्मिट हो रहा है और टूजन जिसको ट्रांस्मिट हो रहा है उसका नाम क्या आएगा दोस्तों पहले आएगा तो में का क्या बता है मैंने एंथ्रो और एनिमल का क्या बता है जू तो यहां पर यांस्वर क्या हो जागा दोस्तो एं-thropo-doosyos कहाँ जाएगा जिसके अदे ट्रांसमिट होगा infections का नाम क्या आएगा पहले हो यहां पर क्या नाम आ रहा है पहले दोंपो पुछा गयता है जो एंथ्रपो- noise vendu s और इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो जुनोसिस है वो एक तो होती है एंथ्रोपो जुनोसिस और दूसरा वह न सा होता है जुन एंथ्रोपो नोसिस ठीक है इसके अंदर जो आपन बात करेंगे कि जब इंफेक्शन आपका इनीमल से में को ट्रांस् होते हैं एनिमल से तो आपका एक तो रेबीस आपने देखा होगा प्लेक और इसके साथ ही एंथ्रेक्स हाइडिटीड जीज एंड ट्राइक्रियो नोसिस यह जो है आपकी एंथ्रोपो जुनोसिस डीजीज होती है नेक्स्ट क्यूशन पुछा गया था सेम टूसेम इंफे ट्राइक्शन में से किसको किरांसे टू वर्टिबल एनिमल इनिमल इनि मन यह जिसको ट्राइब रहा हो उसका नाम के आएगा दोस्तों पहले आएगा तो यहां पर पर उन्प्सेंट दियें करते उप्सको एक्सोटिक ऑप्सन बी था आपका एंथिजोटिक तो क्या कहते तो मैंने क्या बताया है जिसको infection transmit होगा उसका नाम पहले होगा आएगा यहां पर किसको क्या किसको दोस्तों बोट साइड एंपी का मतलब होगा यहां तो इसके अंदर झाल इसका इसका इसमट्स आपको आपको सही करना था आईड्रोजैनी क्या करते हैं? तो दोस्तो आईट्रोजैनीक जो इसम्टम होता है moments and physician te allegedly treatments के दोरा यह उसकें सब्सक्राइब दी गई है उसकें दोरा koई infection ही ट्रांसमि gast wrong हो जाता है है जो इंट्रीचन listed क्या करेते हैं Qtion पूचा गए ता physician induced infection को क्या करेते है ID样ic infection कहा जाता है Qtion पूचा करेता insulin का antidote तो दोस्तो option क्या थे actual में मेरे को नहीं पता लेकिन जो insulin का antidote होता क्योंकि आपको पता insulin के वज़े से क्या होता है hypoglycemia की condition होती है क्या होती है condition hypoglycemia की condition होती है और hypoglycemia को treat करने के लिए आपको क्या देना होगा उस patient को dextrose देना होगा चाहिए तो आप 25% दे सकते हैं या 50% dextrose दे सकते हैं तो आपका answer क्या होगा दोस्तो dextrose और भी कोई option में था अदर कोई option था था आप मुझे जरूर कमेंट करें मैं उसका भी कुछ निवारन आपका कर दूंगा next वापस से मैंने full form of doors ले लिया तो वह इस directly observe treatment short course next question पुछा गया दोस्तो पीवी सिंदू इस दे प्लेयर ऑपन जो पीवी सिंदू है वो कौन से गेम की प्लेयर यानी खिलाडी है तो option यह था बेडिमेंटन, option B cricket, option C football and option D था none of the above तो सही answer कहा दोस्तो बेडिमेंटन की प्ल पिचाणों को इनका जन्व हुआ था is an Indian professional badminton player क्या है यह Indian professional badminton player है ठीक है इनका date of birth का है दोस्तो पास जुलाई 1905 है पुरा नाम क्या है पुस्रला वेंकर्टा शिंदू पीवी सिंदू next question पूछा गया दोस्तो all of the following are the fat soluble vitamin accept यानी इनमेंश आपको बताना था कौन सा fat soluble vitamin नहीं है तो दोस्तो vitamin A, vitamin D, vitamin E और K यह चारों क्या है fat soluble vitamin है और जो water soluble vitamin है उसके अंदर vitamin C और vitamin B complex यह जो है दोनों क्या है जोस्तो water soluble vitamin है question में पूछा गया था कौन सा fat soluble नहीं है तो आपको पता होना चाहिए कि fat soluble कौन-कौन से होते हैं तो इनके अलावा जो option में होगा question का सही answer हो जाएगा तो option C यहां पर बिल्कुल सही जवा क्योंकि vitamin C का है दोस्तो water soluble vitamin है इसमें क्या पूछा था कौन सा fat soluble नहीं है तो vitamin C क्या है दोस्तो water soluble है इसलिए question का सही answer क्या हो जाएगा option C next question की बाहर में बात करेंगे question number 13 पूछा क्या था MTP Act Establishment Year जो एक्ट है उसका establishment year पूछा क्या था कि कब established हुआता दोस्तों तो option A था 1971 option B था 1980 option C 1965 and option D था 1990 तो सही answer क्या होगा दोस्तों option A 1971 के अंदर MTP Act क्या हुआ था establishment हुआ था तो यह कुछ questions थे जो मैंने आपको solve करा है और question पूछा गया था antibiotic use for what यह पूछा गया था कि antibiotic किसके लिए यूज की जाती है उसके अंदर आपको चार यह क्या करती दूस्तों जो इंफेक्शन के अंदर यूज की जाती है या आपन नॉर्मली कहें कि इट इस ए एंटी बैक्टेरियल और इट मेडिकेशन देट डिस्ट्रोई और स्लोडाउन ग्रोथ बैक्टेरिया यह जो डिस्ट्रोई कर देती है या फिर उसकी जो ग्रोथ उसको स्लोडाउन कर देती है इंक्लूडे रेंज जो पावर्फुल ड्रक्स आर यूज्ट डिजीज कोई बैक्टेरिया नि बैक्टेरिया के से जो डिजीज होती है उसको ट्रीट करने के लिए जो ड्रग यूज की जाती है इसको बन क्या करते हैं एंटी बायोट आपको इसी नंबर पर क्या करना है दोस्तो वोटसप जो भी आपको क्यूशन से याद दो वो आपको इसी नंबर पर सेंड कर देना है तो बाकी के जो क्यूशन से मैं आपको सेकंड पार के अंदर लेकिया होगा जल्दी सेकंड पार अपलोड होगा उसके लिए आपको क्य तो आज ये इस वीडियो के अंदर यहीं पर अपने इसको एंड करते हैं सेकंड पार्ट जल्द ही अप्लोड किया जाएगा इसकी इनफर्मिशन प्राप्ट करने के लिए आप क्या करना होगा दोस्तों नीचे जो रेट के अधर में सब्सक्राइब को बटाएं उसको अभी सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को ओल पर जुरूर प्रेस कर लिजिए इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा से झाल